हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास सेकंड हिंदी की पोयम टेसू राजा बीच बाजार। टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार। तो टेसू राजा हैं एक, उनका नाम है, और वो खड़े हुए हैं बीच बाजार में और वो अनार खरीद रहे हैं। इस अनार में कितने दाने, जितने हो कंबल में खाने। तो अनार के दाने कितने होते हैं ये तो गिनना थोड़ा मुश्किल होता है, और कंबल में बीच बीच में खाने खाने बने होते हैं ना, वो कितने होते हैं वो भी गिनना बड़ा मुश्किल होता है। कितने हैं कंबल में खाने, भेड़ भला क्यों लगी बताने। अब कंबल कैसे बनता है? ऊन से। ऊन कहाँ से आती है? भेड़ों से आती है। तो भेड़ क्यों बताने लगेगी कि भाई उसकी ऊन में कितने खाने हैं, है ना। एक झुंड में भेड़ें कितनी, एक पेड़ पर पत्ती जितनी। अब एक झुंड में कितनी भेड़ें होती हैं, जितनी एक पेड़ पर पत्तियां होती हैं, तो ये भी बताना बड़ा मुश्किल है। एक पेड़ पर कितने पत्ते, जितने गोपी के घर लत्ते। अब एक पेड़ पर कितने पत्ते होते हैं ये भी बहुत मुश्किल है बताना। और गोपी के घर कितने लत्ते हैं, लत्ते होते हैं, लत्ते का मतलब होता है फटा पुराना कोई भी कपड़ा, उसे लत्ता कहते हैं। तो गोपी के घर में बड़े सारे लत्ते हैं, तो बड़ा मुश्किल है फटे पुराने कपड़े, उनकी जो छोटे छोटे टुकड़े हैं उनको बताना, उनको गिनना। गोपी के घर लत्ते कितने, कलकत्ते में कुत्ते जितने। तो कितने डॉग्स हैं कलकत्ते में, अरे बाप रे, तो बहुत ही मुश्किल है बताना, है ना। बीस लाख तेईस हज़ार दाने वाला एक अनार। अब इतने <laughs> दाने होते हैं क्या अनार में? बहुत मुश्किल है ऐसा कोई दाना निकल आए, मतलब अनार निकल आए जिसमें बीस लाख तेईस हज़ार दाने हों। टेसू राजा कहें पुकार, लाओ मुझको दे दो चार। तो टेसू राजा पुकार रहे होते हैं कि मुझे अनार ला करके दे दो। तो इसमें यही है कि अनगिनत जो होते हैं ना, जिन चीज़ों को गिनना मुश्किल होता है, उन चीज़ों के बारे में इस पोएम में बताया गया है। तो गिनत अनगिनत, गिनत का मतलब है जिसको गिना जा सकता है, अनगिनत का मतलब होता है जिस चीज़ को गिना नहीं जा सकता। तो इसमें यही है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जिन्हें गिना जा सकता है और कुछ चीज़ों को नहीं गिना जा सकता। जिन चीज़ों को गिन सकते हो उनके आगे हाँ लिखना है और जिन्हें नहीं गिन सकते उनके आगे नहीं लिखना है। तो कंबल के खाने नहीं गिन सकते, बड़ा मुश्किल है, तो ना नहीं लिखिए। सिर के बाल नहीं गिन सकते, घर के लोग हाँ गिन सकते हैं, हाँ लिखिए। चींटी के पैर हाँ गिन सकते हैं, कमीज़ के बटन हाँ, पेड़ के पत्ते बड़ा मुश्किल है तो नहीं, आसमान के तारे ये तो बहुत ही मुश्किल है तो नहीं, कॉपी के पन्ने गिन सकते हैं, बिल्कुल गिन सकते हैं हाँ, अपने कपड़े हाँ, स्कूल के बच्चे हाँ। तो ऐसे करके बताना है। कवि बन जाओ तुम भी, तो ये आप कर सकते हैं।
इतना वो नहीं है। तो देखिए, बीस लाख तेईस हज़ार दाने वाला एक अनार, ऐसा हो सकता है क्या? मुश्किल है। देखिए, एक अनार में कितने दाने होंगे, अंदाज़ा लगाना है हमें, तो हो सकता है एक सौ पचास हो, हो सकते हैं एक सौ पचास तो, है ना, तो एक सौ पचास लिख लीजिए। एक मटर में तो होते हैं पाँच, चार पाँच दाने। एक भुट्टे में कितने दाने होंगे? आ, एक भुट्टे में कितने हो सकते हैं? एक भुट्टे में भी दो सौ दाने तो कम से कम होते ही होंगे, है ना। एक मूंगफली में कितने दाने होते हैं? दो, एक या तीन, है ना। हम्म। हाट बाजार, तो टेसू राजा बाजार अनार लेने गए थे। तुम बाजार क्या क्या लेने जाती हो? बहुत सारा पेंसिल, रबर, कॉपी, कपड़े, है ना। तुम बाजार कैसे जाती हो? कैसे जाते हैं आप? कार से जा सकते हैं, रिक्शा से जा सकते हैं, बाइक से, स्कूटी से, है ना। आप उस बाज़ार का क्या नाम है? बुध बाज़ार हो सकता है, कोई भी बाज़ार का नाम हो सकता है। अपने घर के पास के कुछ और बाज़ारों के नाम पता करो, तो आप पता कर सकते हैं। बाज़ार अलग-अलग तरह के होते हैं, जैसे मंडी, हाट, सोम बाज़ार, मॉल, पेंट, किनारी बाज़ार आदि। तो घर के पास किस किस तरह के, तो मॉल भी हो सकता है आपके घर के पास, और किनारे वाला बाज़ार भी हो सकता है। मंडियाँ होती हैं जिनमें सब्जियाँ बिकती हैं, सब्जी मंडी होती है, और हाट होते हैं जो कभी-कभी लगते हैं, है ना, ये सब। अब इसमें आगे है जगहों के नाम बताने हैं। टेसू राजा बीच बाजार खड़े हुए ले रहे अनार। तो अनार, आम, अमरूद, पपीता, ये सब क्या होते हैं? फल होते हैं। अब कोलकाता, दिल्ली और भोपाल, ये सब क्या है? ये सब जगहों के नाम हैं। भेड़, बकरी, हाथी, ये सब जानवरों के नाम हैं। कमीज़, कुर्ता, साड़ी कपड़े हैं। मोर, कबूतर, उल्लू चिड़िया हैं। और आलू, बैंगन, भिंडी सब्जियां हैं। अब इन शब्दों को बोलकर देखो। अच्छा, तो बोलने का है जैसे कि दो दो शब्द जोड़ो, जाड़ा ज़मीन, गाजर और ज़िद। तो इस तरीके से ज ज बनाकर, है ना। ज़र, ज़र होता है ज़ुकाम, और जल्दी हो सकता है इसमें, ज़मीन, ज़िद और जायदाद हो सकता है। ऐसे करके आप बना सकते हैं। तो ये पूरा चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया है। इसमें वही टेसू राजा की कहानी है और ये इतना वो कुछ नहीं है। अपना पूरा चैप्टर हमारा एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। So thank you.